हालेलुया। स्वागत है आप सबका मेरी भविष्यवाणियों की पुस्तक में। तो आइए हम आज के पवित्र वचन को पढ़ेंगे जो कि परमेश्वर के दास प्रेरित अंकुर यूसुफ नरूला जी के द्वारा लिखा गया है। अपने मुंह को वश में लाएं, जैसा कि नीति वचन की पुस्तक अध्याय अठारह उसकी इक्कीस आयत में लिखा है, जीभ के वश में मृत्यु और जीवन दोनों होते हैं और जो उसे काम में लाना जानता है वो उसका फल भोगेगा। मेरे प्रियो, बाइबल बताती है कि आपके मुंह में जिंदगी और मौत दोनों हैं। आप अपने मुंह के फलों को खाते हैं। उदाहरण के लिए, एक बहन का बच्चा शरारती है, वो शरारतें करता है, तंग करता है, चोरी करता है। तब वो अपने मुंह से श्रापित शब्द बोलती है, तू गंदा है, तू रोज मेरी बेइज्जती करवाता है, तेरी टांग टूट जाए। आपका बच्चा पहले ही गलत है और आप इसे और श्रापित कर रहे हैं। अगर आप ही इसे श्रापित कर देंगे तो दुनिया की कोई भी ताकत उसे फिर आशीषित नहीं कर सकती। एक सेवक का बच्चा जवान था, पर वो सेवक की बात नहीं मानता था, लेकिन पवित्र आत्मा उस सेवक को बोलता था कि इसके लिए प्रार्थना करता रहे और उसे आशीषित करता रहे। आज वो बच्चा उस सेवकाई का मुखिया बन चुका है और सेवकाई कर रहा है। आपके मुंह से क्या निकलेगा और क्या हो रहा है कोई मायने नहीं रखता। आपके मुंह से जो निकलेगा और आप जो चाहते हैं वैसा ही फिर हो जाएगा। मेरे प्रियो, आप परमेश्वर की तरह बनाए गए हैं। जब हम उत्पत्ति की किताब में पढ़ते हैं तो लिखा है कि परमेश्वर ने देखा पृथ्वी बेडौल और सुनसान पड़ी है। फिर परमेश्वर ने कहा उजियाला हो जाए, तो पवित्र आत्मा ने उन शब्दों को सुना और अपनी शक्ति से उजियाला किया और पृथ्वी को बेडौलपन से आजाद किया। और वही पवित्र आत्मा आपके अंदर रहता है, आपके दिल में बसता है। पर आप भूल गए कि वो तो मेरे दिल में रहता है। अगर आपके जीवन में प्रार्थना की, वचन की कमी है, तब भी वो आपके अंदर ही रहता है, वो जाता नहीं है। जब तक आप पवित्र आत्मा का इनकार नहीं करते तब तक वो नहीं जाता। वो आपके शब्दों का इंतजार करता है कि आप क्या बोलते हैं। अगर आप किसी को बुरा बोलते हैं तो फिर वो वैसा ही हो जाएगा। आप किसी को आशीषित करते हैं तो वो उसको आशीषित करता है। अब आपने देखना है कि आप अपने मुंह से अपने पति, अपने बच्चों को क्या बोलते हैं। जिस तरह का अंगीकार आप अपने मुंह से करेंगे वैसा आपके जीवन में होना शुरू हो जाएगा। याद रखें, गालियां देने वाले लोग कभी स्वस्थ और आशीषित नहीं रह सकते। अब आपको देखना है कि जो आप महसूस कर रहे हैं वो बोलना है या जो परमेश्वर के वचन में लिखा है वो बोलना है। अगर आप अपने मुंह से नकारात्मक शब्द बोलेंगे वो भी पूरा होता है, और अगर आप अपने मुंह से सकारात्मक बोलते हैं तो वो भी पूरा होगा।
इफिसियों की पुस्तक अध्याय चार उसकी उनतीस आयत में लिखा है कि कोई गंदी बात तेरे मुंह से ना निकले, पर आवश्यकता के अनुसार वही निकले जो उन्नति के लिए उत्तम हो, ताकि उससे सुनने वालों पर अनुग्रह हो। इसीलिए मेरे प्रियो, आज से ही आप फैसला करें कि अपने मुंह के शब्दों को सोच विचार करके उनको बोलेंगे, क्योंकि आपके मुंह में सामर्थ्य और जिंदगी है। जब आप वचन के बीच में से बात करेंगे और परमेश्वर की हजूरी में रहकर बोलेंगे, तो फिर उसी तरह ही आपके जीवन में होना शुरू हो जाएगा और परमेश्वर आपको ऐसे स्थानों पर खड़ा करेगा जिनके बारे में आपने सोचा भी नहीं होगा। आमीन। आइए इस अंगीकार को आप मेरे साथ एक मन होकर करें। सर्वशक्तिमान परमेश्वर, मैं इस वचन के लिए आपका धन्यवाद करता हूँ। पिता परमेश्वर, मैं अंगीकार करता हूँ कि मैं अपने मुंह से कोई भी गलत बात ना निकाल सकूं और आपके वचनों के मुताबिक चलने पाऊं। प्रभु यीशु मसीह के नाम में आमीन। परमेश्वर आप सबको आज के वचन के ऊपर मनन करने के द्वारा आशीषित करे। आमीन।